हरे कृष्णा। आज हम मंगल ग्रह पे चर्चा करेंगे। मंगल के अधिकार, गुण, बीमारियां व कारोबार, इन सभी विषयों को जानेंगे। मंगल लाल रंग का अग्नि कारक ग्रह है। मंगल की अग्नि प्रलय कारक है। जैसे सूर्य की अग्नि जीवनदायिनी है, सूर्य का जो तेज है, उष्मा है, वो जीवन प्रदायिनी है, पर मंगल की जो अग्नि है वो प्रलय कारक है। सूर्य को राजा कहा गया है और मंगल को सेनापति कहा गया है। सेनापति होने के कारण शक्ति, बल, नेतृत्व, अग्नि, पुरुष, व्यक्तित्व, पशुता, इच्छा शक्ति, लड़ाई, संहार, प्रभुता, वासना, आत्मविश्वास आदि सब मंगल से देखा जाता है। यह सब कुछ मंगल के अधिकार में है। अब बात करें हम मंगल की हमारे शरीर पे किन किन हिस्सों पे अधिकार है। मंगल का हमारे शरीर पे किन किन हिस्सों पे अधिकार है और कौन से हमारे शरीर के हिस्से हैं जो मंगल द्वारा प्रभावित होते हैं। मंगल शक्ति कारक ग्रह है, अतः स्नायुमंडल, चेहरा, सर, स्वाद, जिह्वा का वह हिस्सा जहां से हमें तीखेपन का एहसास होता है, मिर्च मसालों का एहसास होता है, वह हिस्सा मंगल के अधिकार में है। मंगल की मेष राशि कुदरती कुंडली में प्रथम भाव में होने के कारण चेहरा, सर, कान, इन सबको मंगल के अधिकार में देखा जाता है। मंगल की दूसरी राशि वृश्चिक राशि है जो अष्टम भाव में आती है। अतः मूत्राशय, गर्भाशय, प्रोटिस्ट ग्रंथियां, प्रोटिस्ट ग्रंथि आदि को मंगल द्वारा देखा जाता है। बात करें हम बीमारियों की, तो जो मंगल शुभ फलदायक ना हो तो कौन-कौन से शारीरिक कष्ट होते हैं। मंगल का अग्नि तत्व होने के कारण जलन, गर्मी की बीमारियां, बुखार, फोड़े, खुजली जैसी बीमारियां मंगल के अधिकार में हैं। साथ ही चेहरे पे मुहासे होना, दिमागी बीमारियां, रक्त विकार, भगंदर, पाइल्स, हर्निया, स्नायु रोग, पोलियो, लकवा, अल्सर, एसिडिटी, जहर का प्रयोग, जहरीली गैस या आ, उनकी चीज़ों का सेवन करने से होने वाले रोग, ये सभी मंगल के अधिकार में हैं। जिनके मंगल शुभ प्रभाव में नहीं है उनको यह सब बीमारियों से सामना करना पड़ सकता है। तो ये तो हुई मंगल के शरीर पे अधिकार व उनसे जुड़ी बीमारियों की बात। अब हम बात करेंगे मंगल के गुणों की। क्या गुण हैं व्यक्ति में मंगल के प्रभाव से किसी किस प्रकार के गुण विकसित होते हैं, कैसे गुण आते हैं। ऐसे जातक अधिकार वृत्ति वाले होते हैं। प्रभुता, नेतृत्व, धीरज से लड़ाई करना, क्योंकि मंगल सेनापति है तो वह सेनापति की तरह ही धीरज से सोच समझ कर लड़ाई करेगा कि कैसे लड़ना है युद्ध में। जैसे पुलिस है, सेना दल है, वहाँ पे सब जगह मंगल का ही अधिकार होता है। क्रोधी स्वभाव का होना, दहशत जमाने वाला, वासना युक्त लोभी तथा कभी-कभी कष्ट प्रदान करने वाला माना जाता है। बात करें कारोबार की, मंगल सेनापति है, अतः सेना दल, पुलिस, सुरक्षाकर्मी, जासूस, हथियार, बम, नुकीली चीजें आदि सभी कारोबार मंगल के अधिकार में है। साथ ही कसाई, नाई व सर्जन, जो डॉक्टर सर्जरी करते हैं, उनके जो हथियार प्रयोग में आते हैं, जो जो साधन प्रयोग में आते हैं, उन सभी के भी कारोबार मंगल के अधिकार में हैं। केमिस्ट, डेंटिस्ट, सर्जन, यंत्र, धातु में लोहा, तांबा, स्टील तथा भट्टियां, भाप के इंजन आदि सब ही के कारोबार मंगल के अधिकार में है। मंगल के तीखे गुण होने के कारण मिर्च मसाले के सभी चीज़ें जैसे लौंग है, काली मिर्च है, दालचीनी, अदरक, प्याज, लहसुन जो तीखे स्वाद देने वाले हैं, ये सभी भी मंगल के अधिकार में हैं। मंगल भूमि कारक है, अतः घरों का निर्माण, जमीन जायदाद लेन देन करना, बिल कांटेदार पेड़, अच्छी लकड़ियाँ जिनसे हम घर में खिड़की, दरवाजे ये सब बनाते हैं, वो अच्छी लकड़ियाँ और जो भट्टी से जुड़े हुए काम हैं वो सभी मंगल के अधिकार में आते हैं। अतः जिन जातकों का मंगल शुभ फलदायी है वे वे यह कार्य कर सकते हैं, उन्हें सफलता मिलती है। किंतु जिनका मंगल शुभ फलदायी न हो और ऐसे जातक अगर ये कार्यों में नौकरी प्राप्त करते हैं या व्यवसाय करते हैं तो उन्हें उनमें इतनी अच्छी सफलता नहीं हासिल होती, क्योंकि मंगल शुभ फलदायी नहीं है, शुभ प्रभावकारी वहाँ नहीं है। अब हम बात करते हैं बहुत ही सामान्य सी छोटी सी बात, लेकिन बहुत ही काम की बात। मंगल के शुभ फल प्राप्त करने हेतु हमें क्या करना होता है? हमें लाल रंग की चीज़ों का दान करना चाहिए। लाल रंग जैसे लाल टमाटर है, गाजर है, या कोई फल और भी हो सकता है। आ, साथ ही हमें कुत्तों को बिस्किट खिलाना चाहिए और घर में, रसोई घर में सफा साफ सफाई अवश्य रखनी चाहिए। रसोई घर व गैस चूल्हे को या हमारी भट्टी जो है उनको हमेशा साफ सुथरा रखना चाहिए। धन्यवाद।